ipl दो हज़ार पच्चीस को लेकर तैयारियां शुरू हो गई हैं। फ्रेंचाइजी भी अपनी टीम बेहतर बनाने के लिए बदलाव कर रही हैं। बी सी सी आई ने भी ipl को लेकर नए नियम लागू किए हैं। अब रिटेंशन को लेकर भी फ्रेंचाइजी के पास प्लान है कि किस खिलाड़ी को रोकना है और किसको बाहर करना है। शायद इसी वजह से खिलाड़ियों को लेकर भी खबरें सामने आने लगी हैं। ipl को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है और वो खबर है आरसीबी और लखनऊ की टीम से जुड़ी। रिपोर्ट्स की माने तो kl rahul को LSG की टीम रिलीज करेगी और kl rahul rcb की टीम में जा सकते हैं। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट ऐसा सामने आया जिसने इस खबर की तरफ इशारा किया कि kl rahul को लेकर आरसीबी की टीम दिलचस्पी दिखा रही है। दरअसल भारत और बांग्लादेश के बीच खेले जा रहे टेस्ट मैच में kl rahul और विराट कोहली ने शानदार बल्लेबाजी की थी, जिसे लेकर आरसीबी की टीम ने एक पोस्ट किया और उस पोस्ट में kl rahul और विराट कोहली दिख रहे थे। ऐसे में फैंस कहने लगे कि आरसीबी kl rahul के लिए बिल्कुल तैयार है, इंतजार है तो सिर्फ लखनऊ की टीम के फैसले का। अगर लखनऊ की टीम ने kl rahul को हटाने का मन बना लिया तो आरसीबी राहुल को टीम में शामिल कर लेगी। kl rahul का लखनऊ की टीम के साथ कुछ विवाद भी देखने को मिला था। ipl दो हज़ार चौबीस में हैदराबाद ने लखनऊ को दस विकेट से हराया था और उस मैच के बाद kl rahul के साथ संजीव गोयनका की बहस देखने को मिली थी। उस इंसिडेंट के बाद ही चर्चा होने लगी थी कि kl rahul लखनऊ की टीम को छोड़ देंगे। हाल ही में लखनऊ की टीम का प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था। उस समय टीम के मालिक संजीव गोयनका से सवाल पूछा गया कि लखनऊ की टीम का कप्तान कौन होगा, लेकिन टीम के मालिक ने चुप्पी साधी और kl rahul का नाम नहीं लिया था। ऐसे में यह कयास लगाना गलत नहीं कि लखनऊ की टीम kl rahul को रिलीज भी कर सकती है। देखना दिलचस्प होगा कि इस ipl auction में लखनऊ की टीम कैसा फैसला लेती है।